दोस्तों, यदि आप बिहार के एक श्रमिक है, श्रमिक का मतलब ये हुआ कि अगर आप बिहार के आप लेबर है तो आपके लिए बिहार सरकार पंद्रह प्रकार की योजनाएँ चलाती है। अब इस योजना के तहत क्या सरकार आपको बेनिफिट देती है, इसके बारे में बहुत सारे लोगों को पता ही नहीं हो पाता। तो मैं इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ कि बिहार के श्रमिकों के लिए खासकर सरकार जो है पंद्रह प्रकार की जो योजना चला रही है, उस योजना का बेनिफिट आप कैसे ले सकते हैं, क्या आपको लाभ मिलेंगे, कैसे आवेदन आप कर सकते हैं, पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। बस आपको इस वीडियो को ध्यानपूर्वक अंत तक देखना है, पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर कर देना है। ऐसा अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे भी इस प्रकार की जो भी वीडियो होगा आपको मिलता रहेगा। आइए अपने स्क्रीन पर चलते हैं और पूरा नोटिफिकेशन के जरिए आपको सारी जानकारी बताते हैं।
दोस्तों, अभी आप देख पा रहे होंगे यह ऑफिशियल नोटिफिकेशन बिहार सरकार के द्वारा जारी किया गया है। श्रम संसाधन विभाग, बिहार सरकार, बिहार भवन एवं अन्य निर्माण कर्मकार कल्याण बोर्ड के द्वारा जारी किए गए हैं। इसमें बताया गया है कि सबसे पहला चीज़ समझिए कि लेबर कार्ड बनता किसका है। तो देखिए, लेबर कार्ड उन व्यक्ति को बनता है जो राजमिस्त्री का काम करते हैं, टाइल्स मिस्त्री का काम करते हैं, पेंटर का काम करते हैं, रेजा का काम करते हैं, हेल्पर का काम करते हैं, बढ़ई का काम करते हैं, लोहार का काम करते हैं, इसके अलावा बिजली मिस्त्री का काम करते हैं, सेंटरिंग मिस्त्री का काम करते हैं, वेल्डर का काम करते हैं, कंक्रीट मिक्सर का काम करते हैं, ईंट निर्माण मजदूर का काम करते हैं, रोलर चालक का काम करते हैं, मनरेगा श्रमिक है, वैसे लोगों को बनेगा। यहाँ पर बताया गया जो बागवानी और वानिकी का काम करते हैं इनको छोड़कर बाकी ऐसे लोगों का जो है ये लेबर कार्ड बनता है। अब जिन व्यक्ति का लेबर कार्ड बना होगा तो उनको बेनिफिट क्या मिलता है, देखिए कई सारे अलग अलग बेनिफिट है। आप पर जो भी कंडीशन है आप इसका बेनिफिट ले सकते हैं। देखिए, बेनिफिट लेने के लिए बताया गया कि विवाह के लिए वित्तीय सहायता राशि पचास हजार रुपये की जो है दर से दी जाती है। अगर कोई लेबर कार्ड धारक है, उनकी अगर दो बेटी है तो दोनों बेटी के शादी के लिए पचास पचास हजार की बेनिफिट उनको दी जाती है। इसके अलावा नगद पुरस्कार भी है जिसमें बताया गया है कि दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, पच्चीस हज़ार प्रत्येक वर्ष अधिकतम दो बच्चों के लिए अगर लेबर कार्ड धारक है, आपके बच्चे पढ़ाई लिखाई करते हैं, अगर आपके बच्चे मैट्रिक या इंटर में साठ प्रतिशत या उससे अधिक अंक लाता है तो उन्हें अलग अलग यहाँ पर पैसा तय की गई है कि अगर मैट्रिक में साठ प्रतिशत से ऊपर लाता है तो दस हज़ार मिलता है, इससे ऊपर अगर लाता है तो पंद्रह हज़ार, उससे ऊपर लाता है पच्चीस हज़ार, इसी अनुसार इंटर में भी कंडीशन रखे जाते हैं। ये आपके दो बच्चों को दी जाती है। इसके अलावा बताया गया कि वार्षिक जो चिकित्सा सहायता है वो भी आपको दी जाती है तीन हज़ार रुपये। लेबर जो है दिव्यांग है तो विकलांगता पेंशन भी दिए जाते हैं एक हज़ार रुपये प्रति माह के हिसाब से, और एक मोस्ट जो है पचास हज़ार का बेनिफिट मिलता है अगर उनका कोई भी आंशिक अंग जो है काम करना बंद कर देता है तो।
उसके अलावा एक मुश्त पचहत्तर हज़ार मिलता है अगर वो पूर्ण अस्थायी रूप से दिव्यांग हो जाते हैं तो ये बेनिफिट आपको मिलते हैं। इसके अलावा यहाँ पर बताया गया कि मातृत्व लाभ भी दिए जाते हैं। नब्बे दिनों के न्यूनतम मजदूरी के समतुल्य में ये बेनिफिट मिलते हैं। इसके अलावा साइकिल खरीदने के लिए भी इसमें बेनिफिट मिलते हैं पैंतीस सौ रुपये के। इसके अलावा चिकित्सा सहायता जो है मिलता है मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री चिकित्सा सहायता योजना के तहत में। इसके अलावा पेंशन का भी बेनिफिट मिलता है। जब आप पेंशन के लायक हो जाते हैं, जानते होंगे पेंशन के लिए साठ साल होता है, जब आपकी उम्र हो जाती है तो एक हज़ार रुपये की बेनिफिट आप पेंशन योजना के तहत भी ले सकते हैं। पितृत्व लाभ भी आपको छः हज़ार मिलता है, मतलब कि जब आप पिता बनते हैं उस समय भी आपको छः हज़ार का बेनिफिट मिलता है। अगर आपके पास भवन है, भवन के मरम्मत के लिए भी बीस हज़ार रुपये का जो बेनिफिट है आपको दी जाती है। इसके अलावा मृत्यु जो लाभ होते हैं वो भी मिलता है, मतलब कोई लेबर कार्ड धारक है अगर उनकी मृत्यु जो है यहाँ पर किसी दुर्घटना के कारण हो जाता है तो चार लाख रुपए मिलता है। अगर स्वाभाविक रूप से मृत्यु होती है तो दो लाख का बेनिफिट आपको दिए जाते हैं। इसके अलावा परिवार पेंशन का भी बेनिफिट मिलता है, जैसे पेंशनधारी के मृत्यु के पश्चात पेंशनधारी को प्राप्त राशि का पचास प्रतिशत राशि या सौ रुपये जो अधिक हो, ये बेनिफिट आपके परिवार के व्यक्ति को दिए जाते हैं अगर पेंशनधारी की मृत्यु हो जाती है तो। इसके अलावा यहाँ पर बताया गया कि शिक्षा के लिए भी आर्थिक सहायता दी जाती है। अगर आपके बच्चे अगर पढ़ाई लिखाई करते हैं तो उनको सरकार पाँच हज़ार, दस हज़ार, बीस हज़ार जो राशि है देती है आगे पढ़ाई करने के लिए, ये ट्यूशन फ़ी के रूप में। इसके अलावा अगर आप औजार खरीदते हैं तो इसमें भी अधिकतम जो है पंद्रह हज़ार का जो बेनिफिट है आपको दिए जाते हैं। और यहाँ पर देखेंगे दाह संस्कार के लिए भी पाँच हज़ार रुपये के बेनिफिट मिलते हैं। और यहाँ पर आप देखेंगे मैंने इसके बारे में बता ही दिया। अब इन सभी का बेनिफिट कैसे लेना होता है, तो इन सब का बेनिफिट के लिए ऑनलाइन ही आपको अप्लाई करना होता है। अगर आप इसमें से जिस टॉपिक पे बताएंगे कि इस योजना का कैसे बेनिफिट मिलता है लेबर कार्ड के तहत, तो आप हमें बताएंगे तो मैं आपको बता दूंगा। या ऐसे अगर आप एक लेबर कार्ड धारक है तो आप निबंधित श्रमिक एवं जो नज़दीकी आपके सीएससी सेंटर होंगे वहां पर जाकर, ये इनका वेबसाइट है, यहां पर जाकर आप आवेदन कर कर इसका बेनिफिट जो है ले सकते हैं। या अधिक जानकारी के लिए आपको बताया गया कि प्रखंड श्रम प्रवर्तन पदाधिकारी या जिला श्रम अधिकारी है, उनके कार्यालय में जाकर भी आप बात कर सकते हैं। यहाँ पर टोल फ्री नंबर दिए गए, इन पर भी आप संपर्क कर सकते हैं।
दोस्तों अभी आपने देखा, मैंने आपको इस योजना के बारे में पूरी जानकारी आपको डिटेल में बताया। अब इसमें से अगर प्रॉपर किसी योजना के बारे में अप्लाई का वीडियो अगर आपको चाहिए तो एक बार हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, मैं ज़रूर उसका वीडियो ला दूंगा कि कैसे उस योजना का बेनिफिट आप ले सकते हैं। वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।